Hello everyone, welcome to this amazing platform of our channel PANACEA for competitive examinations and I am Piyush. तो आपका भी rrb ntpc का जो 6 april का एग्जाम है, यानी कि आज की shift 1 का, ठीक है, ये shift 2 का नहीं है, shift 1 का जो आपका एग्जामिनेशन है कंप्लीट हो चुका है। तो यहाँ पर हम सीधा के सीधे क्वेश्चंस देखेंगे। आपके अराउंड 20 क्वेश्चंस जो है मेरे पास में हैं अभी, जो बच्चों ने बताए हैं जीके के। तो देखते हैं भाई क्या क्वेश्चंस आपके देखने को मिले हैं। और एज ऑलवेज 100% जेन्युइन एनालिसिस है, क्योंकि हम जब दो तीन बच्चों से क्वेश्चंस कंफर्म कर लेते हैं एक क्वेश्चन, तब जाकर ही आपको यहाँ पर क्वेश्चंस मैं कराता हूँ, ठीक है। आंसर वगैरह देखेंगे सीधा टू द पॉइंट। अब शुरू करते हैं सेशन को। देखो सबसे पहले आपका क्वेश्चन नंबर 1 जो यहाँ पे पूछा गया, ये आपका पूछा गया कि आर्टिकल नंबर 51 जो है, और क्वेश्चंस यहाँ पे आपके कल की जो shift 1 हुई है ना, वहाँ से भी क्वेश्चन रिपीट हुए हैं दो तीन। अब मैं आपको बताता हूँ। आर्टिकल नंबर 51 ए पूछ रहा था कि ये कौन से अमेंडमेंट के थ्रू ऐड किया गया अपने कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में, ठीक है, कौन से अमेंडमेंट के थ्रू। तो आपको पता होना चाहिए आर्टिकल नंबर 51 ए जो है वो आपका फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट जो हुआ था इंडिया का। अच्छा, अब ये कौन से ईयर में हुआ था ये भी पता होना चाहिए, 1976 में हुआ था और उसके थ्रू इसको ऐड किया गया। क्लियर है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। सेकंड वाला क्वेश्चन पूछा गया आपसे कि 2023 का, 2023 का जो Asian football, Asian football cup होने वाला है, ये कौन सी कंट्री होस्ट करेगी, ठीक है, इसको होस्ट कौन करेगा, तो ये होस्ट करने वाला है चाइना, ठीक है। कौन करने वाला है भाई? चाइना होस्ट करने वाला है, इस चीज़ को ध्यान में रखना। अगले क्वेश्चन पे आ रहे हैं, थर्ड वाला क्वेश्चन देखो, इसमें आपसे पूछा गया कि जो नाटो है, अब नाटो का देखो ना तो इन्होंने ऑर्गेनाइज वो आपसे आ, वो पूछा कि इसके हेडक्वार्टर कहाँ है, ना इसका फुल फॉर्म पूछा इन्होंने, पूछा नाटो जो है किससे एसोसिएटेड है, यानी कि नाटो का मेन मुद्दा क्या है, क्या है नाटो एक्चुअली। तो ये बेसिकली आपका एक मिलिट्री अलायंस है, ठीक है। क्या है आपका नाटो? एक मिलिट्री अलायंस है, यानी कि एक आपकी मित्र, एक तरीके से मिलिट्री की जो संधि होती है ना, संधि, वो है ये, ठीक है। अब नाटो का फुल फॉर्म सबको पता होगा, एक बार मैं इसकी बात भी कर लेता हूँ। तो ये होता है North Atlantic, North Atlantic Treaty Organisation, ठीक है। टी टी ओ से क्या हो जाता है, ऑर्गेनाइजेशन। अच्छा, ये कौन से ईयर में आपकी फॉर्म हुई थी, तो 1949 में हुई थी, और इसमें टोटल 30 देश हैं यूरोप के और, और जो भी देश हैं और अदर कंट्रीज। तो ये है आपका नाटो, ठीक है। ये क्वेश्चन देखो थोड़ा सा डीप पूछ लिया इन्होंने। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखो, इसमें आपसे पूछा गया कि जो पुलकेशिन द्वितीय था, ठीक है, पुलकेशिन द्वितीय यानी कि पुलकेशिन सेकंड, ये कौन सी डायनास्टी का किंग था? तो ये आपको पता होना चाहिए, ये जो है चालुक्य डायनास्टी का किंग था। कौन सी डायनास्टी का? चालुक्य डायनास्टी का। और अब ये क्वेश्चन थोड़ा सा इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि चालुक्य डायनास्टी में इसी किंग को सबसे ज़्यादा ग्रेटेस्ट किंग बोला जाता है, और इसकी राज के समय पे जो राजधानी थी वो वतपी थी, और अभी ये कहाँ पर पड़ता है, तो कर्नाटक में वतपी आपका पड़ता है। ये सारी की सारी चीज़ें आपको यहाँ पर पता होनी चाहिए, आगे पूछी जा सकती हैं आगे आपका जब भी एग्जामिनेशन हो। नेक्स्ट वाला क्वेश्चन देखो, फिफ्थ वाला, इसमें आपसे पूछा गया कि जो मोपाला मोपाला विद्रोह है या फिर मोपाला रिवॉल्ट जो है आपका, ये कब हुआ? तो मोपाला रिवॉल्ट आपका हुआ था 1921 में, और ये जो है किसानों ने इसको किया था, यानी कि पीजेंट्स ने इसको किया था। किस जगह किया था ये भी पता रखना आप लोग। मालाबार में आपका ये मोपाला जो है विद्रोह हुआ था। और फिर अगले क्वेश्चन पे आते हैं। सिक्स्थ वाला क्वेश्चन आपसे पूछा गया कि जो दक्कन प्लेट्यू है, ठीक है, दक्कन प्लेट्यू जो है यानी कि जो दक्षिण का पठार है, वहाँ पर जो मिट्टी है, सॉइल किस टाइप की पाई जाती है? तो देखो वहाँ पर ब्लैक सॉइल पाई जाती है और कुछ कुछ हिस्सों में जो है वहाँ के रेड सॉइल भी पाई जाती है। इग्नियस सॉइल इसको बोलते हैं, लेकिन आपका आंसर यहाँ पर ब्लैक सॉइल ही आपको करके आना होगा, ऑप्शन में भी ब्लैक सॉइल ही दे रखा होगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। सेवंथ क्वेश्चन पूछा गया कि जो इंडिया में, इंडिया को नॉर्थ और साउथ में डिवाइड करने वाली, यानी कि नॉर्थ और साउथ से अलग करने वाली जो माउंटेन रेंज है उसका नाम क्या है, है ना। उस माउंटेन रेंज का नाम पूछ लिया तो बहुत इजी क्वेश्चन है, सब लोग करके आगे होंगे। विंध्य रेंज जो है आपकी, विंध्य रेंज, इस ये आपकी जो हमारा नॉर्थ का पार्ट है, साउथ का पार्ट है, इन दोनों को अलग करने का काम करती है। क्लियर है, समझ में आ रहा है सभी को? कोई दिक्कत परेशानी हो कमेंट करना। अगले क्वेश्चन पे आ रहे हैं, एट्थ वाला क्वेश्चन देखो। इसमें आपका पूछा गया कि जो चिपको आंदोलन था, देखो क्वेश्चन ये सारे के सारे क्वेश्चन देखो बहुत ईजी हैं, अगर आपने एनालिसिस वगैरह देख रखा होगा ना तो एक भी क्वेश्चन आपका छूटना नहीं था इनमें से। चिपको आंदोलन पूछ रहा था कि ये एसोसिएटेड किससे था, यानी कि किससे जुड़ा हुआ था। तो भैया चिपको आंदोलन में क्या हुआ, एक पेड़ की प्रजाति होती है खेजरी ट्री, ठीक है, इनको काटने के लिए लोग आए, लेकिन यहाँ पर बिश्नोई कम्युनिटी ध्यान में रखना, बिश्नोई जो समाज है उसकी कई सारी औरतें और लोग वहाँ पर पेड़ से चिपक जाते हैं और वो पेड़ को नहीं कटने देते, लेकिन तब भी उसमें से कुछ लोगों को मार करके पेड़ काट दिए जाते हैं। तो मतलब, और ये जगह आपकी कहाँ पर पड़ती है आज के टाइम पर, यू पहले यूपी में था, अभी उत्तराखंड में जो है पड़ता है ये रीजन, ठीक है। तो ये चीज़ आपको यहाँ पर ध्यान में रखनी है। क्लियर हुआ? अगले क्वेश्चन पे आ रहे हैं, अगर ईयर पूछ ले तो 1973 में हुआ था चिपको आंदोलन। अगले क्वेश्चन पे आ रहे हैं, नाइन्थ वाला क्वेश्चन देखो। नाइन्थ क्वेश्चन इसमें आपका पूछा गया कि जो ब्लड क्लॉटिंग होती है, क्या पूछा है कि जो ब्लड क्लॉटिंग होती है ये कौन सी विटामिन की विटामिन की कमी से रुक जाती है, है ना। तो विटामिन के की वजह से रुक जाती है। अगर आपके विटामिन के अच्छा होगा तो ब्लड क्लॉटिंग अच्छी होगी, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे आ रहे हैं, टेंथ वाला देखते हैं। इसमें आपका पूछा गया कि जो टेन डिग्री चैनल है, क्या पूछ लिया इन्होंने कि टेन डिग्री चैनल जो है वो किस किस को सेपरेट करता है, यानी कि किन दो लोगों को, मतलब किन दो जगहों को सेपरेट करता है। तो अंडमान, जो अंडमान आइलैंड्स हैं उनको निकोबार आइलैंड से अलग करने का काम करता है आपका टेन डिग्री चैनल, ठीक है, अंडमान को निकोबार से। समझ में आती है इतनी सी बात। अगले क्वेश्चन पे आ रहे हैं, इलेवेंथ वाला क्वेश्चन देखो यहाँ पे।
इसमें आपका पूछ लिया कि शंघाई महोत्सव, अब देखो यही क्वेश्चन की मैं आपसे बात कर रहा था, ये कल भी आया। शंघाई महोत्सव ये कौन से स्टेट से रिलेटेड है? तो भैया शंघाई महोत्सव जो है आपका मणिपुर में मनाया जाता है हर साल। कहाँ पर मनाया जाता है? मणिपुर में। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अब देखने में लग रहा है ना शंघाई है तो चाइना होगा, लेकिन नहीं, ये आपका मणिपुर में मनाया जाता है। अगले क्वेश्चन पे देखो, यहाँ पर आपसे पूछा गया कि सेवनटीन्थ लोकसभा, सेवनटीन्थ लोकसभा के प्रोटम स्पीकर कौन है? प्रोटम स्पीकर। अब ये क्वेश्चन अगेन रिपीटेड, ठीक है, जिन्होंने कल देख लिया होगा एनालिसिस उनको तो आ ही गया होगा। प्रोटेम स्पीकर कौन से हैं सेवनटीन्थ लोकसभा के? तो ये थे वीरेंद्र कुमार सिंह। कौन थे भाई? वीरेंद्र कुमार सिंह। और अगर कोई आपसे पूछ ले कि सेवनटीन्थ लोकसभा के स्पीकर कौन है, तो वो आप मुझे एक बार कमेंट करके बताओ कि प्रोटम लोकसभा के भैया स्पीकर हैं कौन राइट नाउ, ठीक है, इतनी सी बात तो बता दो। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, थर्टीन्थ वाला क्वेश्चन देखो, इसमें आपसे पूछा गया कि जो आपके अभी 2021 में न्यू सीएम इलेक्ट हुए हैं उत्तराखंड के, ठीक है, उनका नाम क्या है? तो आपको पता है भाई यहाँ पर पिछले सीएम ने यहाँ पे इस्तीफा दे दिया, अब नए सीएम कौन बन गए हैं? तीरथ सिंह रावत बन गए हैं, ठीक है, तीरथ सिंह रावत। चलिए क्लियर है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। फिफ्टींथ पूछ लिया वन जीबी में कितने एमबी, तो वन जीरो टू फोर, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है इसमें। अगले क्वेश्चन पे आ जाएं क्या फटाफट से। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। इसमें आपका पूछा गया कि जब रोलिंग प्लान आया, क्या पूछा इन्होंने, रोलिंग प्लान, ये फाइव ईयर प्लान वाली चीज़ है, याद है सभी को। तो रोलिंग प्लान जब आया तो उस समय देश के पीएम कौन थे? तो आपको पता होना चाहिए उस समय जो है मोरारजी देसाई जी जो हैं अपने पीएम थे, किसके? इंडिया के। क्लियर है। अगले क्वेश्चन पे फिर से आते हैं। नेक्स्ट वाला क्वेश्चन देखो। अच्छा, ये क्वेश्चन इस टाइप का था कि उसमें आपको डायनेस्टी अलग-अलग दे रखी थी, उनको उनके बढ़ते क्रम में या फिर घटते क्रम में, यानी कि इंक्रीजिंग ऑर्डर में लगाना था। तो ये लगा ही सकते हो, उसमें कुछ आपको गुप्ता दे रखा था, मौर्य दे रखा था, फिर आपको इस तरीके से यहाँ पे मतलब दे रखा था कि किसके बाद कौन से किंग आए, तो वो आपको अरेंज करना था। इस टाइप का एक क्वेश्चन था, ठीक है। फिर एक क्वेश्चन आपका जूल से रिलेटेड था, आपको बताना था जूल से रिलेटेड कौन सा ऑप्शन नहीं है। अब ये अगर जिस बच्चे को याद हो ऑप्शन तो नीचे कमेंट करके बता देना, फिर मैं इसका आपको आंसर भी बता दूंगा, क्योंकि ऑप्शन जब पूरे करेक्ट होंगे तभी इसका आंसर बता पाना थोड़ा बेटर होगा। क्लियर है बात, सभी लोग समझ गए क्या? चलिए, तो ये तो कुछ क्वेश्चंस हो गए जो कि मुझे मिल पाए हैं, और दो तीन क्वेश्चन है वो मुझे कंफर्म है नहीं ज़्यादा, तो मैं उनको नहीं करा रहा हूँ अभी। तीन चार क्वेश्चन है वो मुझे कंफर्म नहीं, मतलब एक ही बच्चे ने बताए हैं, दो तीन बच्चों ने कंफर्म नहीं किया उसको, ठीक है, तो वो नहीं कर रहे हैं। बाकी ये सारी की सारी चीज़ें, इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी, PANACEA फॉर COMPETITIVE EXAMINATION जो चैनल का नाम है, जाके टेलीग्राम पे सर्च कर लेना, उसको ज्वाइन कर लेना, ठीक है। Thank you so much, God bless you all, take care and bye bye.